अमरित सर में Medical College Strong Room के विभिन मतदान केंद्रों पर उमीद वारों के भविश्य के लिए EVM मशीन भेजने की प्रक्रिया आज से शुरू कर दी गई और सरकारी करमशारियों की टीमों वे सभी चुनाफ परिवेक्षकों को अपने संबंदित निर्वाचन छेत्रों में केंद्र सुरक्षा और अन्य अवश्य कुपकरणों के साथ अपने करतव्यों को पूरा करने के लिए भेजा जा रहा है इस बात का खुलासा करते हुए आज SDM लोपो के अमरिंदर सिंग ने कहा कि इस बार सरकार द्वारा PWD मतदाताओं की सुविधा के लिए किये जा रहे प्रयासों से करीब 40% विकलांग मतदाताओं को ये सुविधा उपलब्द कराई जाएगी पंजाब में चुनाफ सुचारू रूप से कराने के लिए प्रती बद्ध है मशीनों को खोला गया और चेक किया गया मशीनों पस सीसी टीवी कैमरों से नजर रखी जा रही है और स्ट्रॉंग रूम के बाहर सी आई एसर सुरक्षाबल तैनात किये गए हैं अमरित से सोनू सोधी की रिपोर्ट मेरा नाम अमरिंदर सिंग है मैं स्ट्रॉंग लोपो के वज़ों तैनात है ते इस एलेक्षन देविच बता और रिटारिंग आफसर बारा राजार संसी कम कर रहे हैं देखो यह त्यारी एजड़ी एलेक्षन दी है है इसी आई गाइडलाइन से मताबक आज दे दिन तो बहुत पहला स्टार्ट हो जादी है असी पिछले तक्रीवें डेड़ मीने तो यह त्यारियां देविच लगे हैं आज दी एलेक्षन दू कर्मान वास्ते जिसे विचे प्रोसेस नू कंप्लीट करके बटन दबन जारे हैं एक तरह दा साधी सारी पोलिंग मशीनरी दा उसनों चलाउन दा इते सर्फ बारारा राजय संसी हलके दा काम चाल रहे हैं यह वो जगाह जित्व हैं सारी पोलिंग मशीन ते पोलिंग पार्टी इस नुवाज तोर ना स जिनना दे ओपर GPS फेटर ने जब यांगते आंगी ना लेकी किता गया जड़े पीड़ेडी वोटर्स ने हो देली ECI ने स्पेशल गाइडलाइन्स ने के जिनना भी हो सके उनना नू असी सहयता करनी है उनना पूरा सनमान दे नालो ना दी वोटिंग करोनी है तो कोशिश ह कोई भी PWD वोटर वोट करना तो रहना जावे इस देली दो पराले किते गेने इकता इस वर पहली वार होया कि PWD वोटर नो अपने करतों वोट पांदा दिकार देता है एलेक्शन कमिशन ने जिस देवेचे असी वोटरां दे कर जाके भी अलो दे थरू उनना दी मर्जी ल प्रत है और पॉलिंग भूतिया कि वोट पाएगा एक हजार तो जादा पुलिस करमी आज पॉलिंग पार्टीश देनाल इतों डिस्पैस सेंटर तों बसां दे विच्छन देनाल जानगे जाता कि पॉलिंग मशीना इतों स्टॉंग रूम तों निकलन तो बाद वापस निकल शामी बोटां पैन तक एहें पॉलिस सेक्यूरिटी ते सेंटर फोर्सेज दी सेक्यूरिटी दे विच्छ रहनेंगें